नमस्कार दोस्तों, welcome to Patel dk_institute। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। आज हम देखेंगे कैश बुक के बारे में। ये जनरल अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स का पार्ट फिफ्टीन है। इससे पहले फोर्टीन पार्ट बन चुके हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपने सारे पार्ट देखे होंगे। UPSC EPFO exam में अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स के ऊपर पंद्रह क्वेश्चंस आते हैं। तो मेरा यही मोटो है इसमें, इन वीडियोस के माध्यम से जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो आपके क्लियर हो जाएं। तो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं व्हाट इज़ कैश बुक। तो कैश बुक क्या होती है दोस्तों? To keep records of all receipt and payments of money in business, cash book is maintained. मतलब जो भी बिजनेस में आपका कैश के द्वारा ट्रांजैक्शन है, अगर आप सामान परचेज़ कर रहे हैं with the help of cash या आपको पेमेंट मिल रहा है कैश की फॉर्म में, तो उसके लिए जो है ना हम जनरल या फिर लेजर नहीं मेंटेन करते, उसके लिए एक अलग से हम बुक मेंटेन करते हैं, accounting book, that is called a cash book. Cash book with regard to the nature of the business and the manner in which the cash is dealt with. ठीक है, कैश बुक भी जो है उस, उसके अकॉर्डिंग करते हैं मेंटेन की जाए कि हमारा बिजनेस किस नेचर का है, ठीक है, और किस मैनर में कैश मिल रहा है। अभी कैश मिलने के भी तरीके बहुत सारे होते हैं। एक तो होता है कि हार्ड कैश, ठीक है, in the form of currency मिल जाए, या फिर होता है कैश मिलने का फॉर्म होता है कि भाई डिमांड ड्राफ्ट के फॉर्म में मिल जाए हमें, या फिर हमें मिल जाए चेक की फॉर्म में, या फिर हमें मिल जाए डिजिटल ट्रांजैक्शन होता है जो ऑनलाइन पेमेंट के मोड में। तो किस मोड में हमें कैश मिल रहा है उसके अकॉर्डिंग भी हम कैश बुक को मेंटेन करते हैं। Money receipt are entered on debit side and payment shown on credit side. तो ये तो जो डेबिट क्रेडिट का रूल है वही है कि अगर कोई चीज़ हमारे पास आ रही है तो वो डेबिट होगी, कोई चीज़ जा रही है हमारे हमारे पास से तो वो होगी क्रेडिट। तो मनी रिसीट मतलब कि मनी हमारे पास आया तो वो क्या होगा, इट इज़ डेबिटेड, ठीक है ना, और डेबिट साइड में दिखाएंगे। कैश बुक में भी दो साइड होती हैं, एक डेबिट और एक क्रेडिट। तो जो मनी हमारे पास आ रहा है it is shown in the debit side, और जो हमारा मनी हमारे पास से जा रहा है, हम किसी को पेमेंट कर रहे हैं किसी माल का, तो it is shown in the credit side. ठीक है दोस्तों, there are three distinct type of cash book. तीन टाइप की कैश बुक होती हैं, ठीक है, वो कौन कौन सी हैं वो देख लो भाई। एक तो होता है कि देखिए कैश एंड डिस्काउंट कॉलम बना हुआ हो दोनों साइड में, ठीक है, डेबिट में भी और क्रेडिट में भी, या फिर cash bank and discount column बना हुआ हो दोनों साइड में, या फिर बैंक और डिस्काउंट कॉलम बना हुआ हो दोनों साइड में। मतलब कि भाई दो साइड होती हैं, एक तो होती है डेबिट साइड आपकी, एक होती है क्रेडिट साइड। डेबिट साइड में अगर जो है कैश डिस्काउंट कॉलम, मतलब दोनों ही साइड में अगर जो है केवल दो कॉलम है, कैश का और डिस्काउंट का। अब ये मीनिंग क्या है भाई, कैश का और डिस्काउंट का क्या होता है कि जो है कभी-कभी जब हम बिज़नेस करते हैं तो हम बोल देते हैं कि जैसे सपोज किसी ए पर्सन ने बी से सामान परचेज़ किया वन लाख का, ठीक है, और उसको पेमेंट करना है सपोज़ एक महीने के बाद। हमने उसको बोल दिया कि जय कि ऐसा है कि अगर, अगर आप मुझे पहले पेमेंट कर देते हो in the form of cash तो आपको डिस्काउंट मिल जाएगा इतना, या फिर ए ने परचेज़ का सामान बी से वन लाख का और पूरा सामान उसने कैश में परचेज़ किया, तो एक स्कीम निकाल रखी है कंपनी ने कि ये कि अगर कोई भी व्यक्ति सामान परचेज़ करता है कैश में तो उसको टेन परसेंट का डिस्काउंट है, तो वो जो डिस्काउंट हम दे रहे हैं वो हम डिस्काउंट कॉलम में डालेंगे। ठीक है दोस्तों, सिमिलरली अगर जो जो आपका कैश बुक है उसमें दोनों ही साइड में, मतलब कि in in debit side and in credit side, उसमें अगर तीन कॉलम है, कैश का भी है, बैंक का भी है और डिस्काउंट का भी है। इसका मतलब क्या हुआ कि जो कैश का समझ में आता है जो कितना कैश हमारे पास आया है, कितना डिस्काउंट हमने दिया है, और बैंक का मतलब होता है कि देखिए आखिर हम बैंक के स्टेटमेंट में कितना शो करेंगे। ठीक है, ये वही होता है बैंक के स्टेटमेंट में शो उतना ही होता है जितना हमारे पास रिसीव होता है पैसा। ठीक है, तो अगर ऐसा है तो जो है उसमें भी ये अलग बुक बनती है। ठीक है, सेकंड टाइप हो गया। थर्ड टाइप में हम दिखाते हैं बैंक और डिस्काउंट। केवल बैंक में मतलब कि देखिए हमारा जो ट्रांजैक्शन है बैंक में कितना है और डिस्काउंट कितना दिया हमने। बैंक ट्रांजैक्शन, बैंक का मतलब होता है ट्रांजैक्शन का कि हमारे पास कैश आया तो हमने जो है बैंक में रिसीव किया उसको, मतलब वही अगर पेमेंट हमारा जो है डिजिटली हो रहा है या in the form of cheque हो रहा है तो उसको हम बैंक में करेंगे डिपॉजिट। तो बैंक और डिस्काउंट कॉलम ये इसलिए होते हैं। तो तीन टाइप के कैश बुक मेंटेन करते हैं business firms according to their requirement. ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि जो है आपको समझ में आएगा कैश बुक क्या होती है, मोटा मोटी जो भी है जो जिस पर बेस्ड एम सी क्यूज़ बन सकते हैं। बहुत डीप हमें नहीं जाना कि देखिए ये हमें कोई पी एच डी वगैरह करनी है, केवल सिंपल एम सी क्यू आएंगे, हमें वो सॉल्व कर लेना है। ठीक है दोस्तों, अगर अच्छी लगी video please like this video, share this video, subscribe my channel. Thank you, have very nice day.